अलीगढ़ में मिस मिसेज इंडिया वर्ल्ड सीजन चार का कार्यक्रम एक होटल में संपन्न हुआ। इसमें भारत के अलग-अलग राज्यों से तीस से ज्यादा महिलाओं ने भाग लिया और अपनी प्रतिभा दिखाई। इसमें तीन राउंड रखे गए थे। एक ट्रेडिशनल राउंड जिसमें अपने अपने राज्य को पोशाक के द्वारा प्रस्तुत करना था, talent round, introduction round, Indo western round और फाइनल राउंड इवनिंग गाउन में था। इसमें मिसेज एशिया अतिप्रिया वार्ष्णेय अलीगढ़ से विनर रही, मिसेज अर्थ मयूरी जैन एमपी विदिशा से रही, वहीं मिसेज इंडिया वर्ल्ड का खिताब प्रतिभा ने अपने नाम किया जो कि एमपी से थी।
जी, मैं Mrs India Asia two winner रही हूँ 2022 ले डिवाइन की कंपनी से, जो कि एक नेशनल गवर्नमेंट कंपनी है, जिसकी डायरेक्टर है Mrs Poonam Kaushik ma'am and managing director है श्रुति सरल मैम। और मेरे ग्रूमिंग के सेशन के सर थे, उनका नाम था कपिल शर्मा और कपिल आहूजा। और इनकी जूरी मैम रही हैं, क्या कहते हैं, Rupal Rupal ji and Annie ma'am.
अच्छा, क्या थीम थी कार्यक्रम की? थीम क्या थी?
जी, उसकी थीम थी जो पिछड़ी हुई लड़कियाँ, औरतें जिनकी शादी होने के बाद सोचती हैं कि उनके घर बार घर ही रह गया है काम के लिए।
बाराबंकी में चुनाव आचार संहिता का खुलेआम उल्लंघन किया जा रहा है, जिसमें सरकारी राशन की दुकान पर कार्ड धारकों को पीएम और सीएम के फोटो लगे नमक तेल के पैकेट वितरित किए जा रहे हैं, तो वहीं कोटेदार मुकेश सिंह के द्वारा मनमानी की जा रही है। यह पूरा मामला नगर कोतवाली क्षेत्र का बताया जा रहा है। मुख्य निर्वाचन आयोग को कांग्रेस एमएलसी दीपक सिंह ने पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने भाजपा पर कोरोना फैलाने का आरोप लगाया। उन्होंने लिखा है कि सोमवार 10 जनवरी को भाजपा के पार्टी कार्यालय में चुनाव समिति की बैठक हुई, जिसमें भाजपा uttar pradesh के प्रभारी राधा मोहन सिंह शामिल हुए। इस बैठक के बाद ही राधा मोहन सिंह कोरोना पॉजिटिव हुए हैं। उनका कहना है कि भाजपा का ये प्रचार घर घर जनसंपर्क अभियान नहीं रोका गया तो ये घर घर कोरोना वायरस फैलाओ अभियान साबित हो सकता है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने अफसरों को निर्देशित करते हुए कहा है कि बारिश और ओलावृष्टि के मद्देनजर ध्यान दिया जाए, साथ ही राहत कार्य संचालित करने के लिए फसलों को हुए नुकसान का आकलन कर रिपोर्ट दे। इसके साथ ही प्रभावित लोगों की तत्काल मदद भी की जाए।